Hey guys welcome back to a brand new video आज हमारे पास एक new product है जो की है JBL का CS LM20B Levellier microphone और आज की इस वीडियो में हम इस microphone की unboxing करने वाले हैं और आपको इसका initial test करके दिखाने वाले हैं कि किस तरह से ये microphone जो है work करता है बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को start करते हैं अब गाइस कुछ इस तरह का हमें यहां पर microphone का box देखने को मिलता है जैसे कि आप देख सकते हो औरेंज और वाइट का combination है साथी यहां पर हमें टॉप लेफ्ट कॉर्णर में जो है JBL की branding देखने को मिलती है और राइट में CS LM20B की modeling हमें देखने को मिलती है और आप देख सकते हो box इस तरह का है पीछे इसके सारे features लिखे हुए साथी pricing बगेरा लिखी हुई है और front में हमें microphone का image देखने को मिलता है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो box यहां पर कैसा हमें देखने को मिल रहा है और box हमें काफी decent सा देखने को मिलता है packing अच्छी देखने को मिलती है में कोई complain नहीं मुझे box के left side पर आप देख सकते हो same image है और यहां पर right side में भी हमें same चीजी देखने को मिलती है और बात करिये अगर पीछे की तो यहां पर में pricing और इसके features वगेरा देखने को मिलते है tag लगा हुआ है साथी यहां पर barcode वगेरा सारी चीजे हमें जो है देखने को मिलती है और country of origin जिसे कि आप देख सकते हो इसका China है और यहां पर आप एक चीज देख सकते हो जो यहां पर MRP वो 2000 रुपीज के आती है जो कि definitely shocking है क्योंकि इसकी price 2000 नहीं है इसे मैंने purchase किया 799 रुपीज के लिए Amazon से और pricing के हिसाब से यह earphone मुझे काफी अच्छा लगा इनफाक्ट आपको जो यहां पर audio track सुनने को मिल रहा है यह भी इसी microphone से ही record किया गया है तो आप बता सकते हो कि आपको quality किस तरह की देखने को मिल रही है हाँ definitely यहां पर थोड़ा सा noise reduction और थोड़ी सी improvements आपको audio में देखने को मिलेगी यानि कि audio जो है वो edit किया हुआ है और फिर भी आप बता सकते हो कि editing करने के बाद आपके audio quality किस तरह की देखने को मिल रही है गाइस बिना time waste कि हम जल्दी से इस box को unbox कर लेते हैं और यहां पर आप देख सकते हो unboxing करने के लिए यहां पर आपको एक sticker देखने को मिलता है जिसे कि आपको remove कर देना है तो मैं जल्दी से यहां पर sticker को remove कर देता हूं definitely sticker को remove करने में मुझे थोड़ी परिशानी होने वाली है क्योंकि मेरे nails बहुत ही चोटे यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो sticker को open करना थोड़ा मुश्किल भी actually काफी strong sticker है तो मैं यहां पर sticker को remove करने की कोशिश कर रहा हूं और sticker remove यहां पर हो चुका है जल्दी से मैं आप box को open कर लेता हूं और box को open करने के बाद यहां पर सबसे पहले आप देख सकते हो हमें एक box को side में रख देता हूं बैग में जैसी कि आप देख सकते हो आपको क्या-क्या चीज़े देखने को मिलती है तो जल्दी से हम बैग को यहां पर open कर लेते हैं वैसे बैग देकर के company वालों ने काफी अच्छा किया है जो माइक रखने के लिए आपके पास एक solid pouch है यहां पर कंडेंसर माइक है तो यहां पर में देखने को मिलता है और इसमें cell लगती है जो की L44 यहां पर लगती है और माइक को आपके साइड में रखते है और back के और contents के बारे में बात करते हैं विससे यहां पर देख सकते हो camera और smartphone के भीच में आप मोड यहां पर शिफ्ट कर सकते ह हमें देखने को मिलता है साथी यहां पर अंदर में silica gel है silica gel यहां पर है जो की basically aesthetics को improve करने के लिए लोगों ने डाल दी है और इसे आपको throw कर देना है खाना नहीं है ऐसे अब हम जल्दी से back को side में रख देते हैं और माइक को ले आते क्योंकि main product हमारा microphone ही है यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो माइक हमारे पास है और microphone में यहां में condenser देखने को मिलता है जैसे कि आप देख सकते हो और यहां पर बैटरी को जो है install करने का section देखने को मिलता है और यहां पर बैटरी को लगा सकते हो जो की आपको battery भी package के साथ ही देखने को मिलती है एक cell हमें देखने को मिलती है यहां पर लगा सकते हैं और जल्दी से मैं यहां पर बैटरी को जो इंस्टॉल कर देता हूं जिससे कि हम इस microphone को टेस्ट कर सकते हैं गाइज अभी जो audio है वो directly यहां पर मैंने जो है अपने smartphone में जिससे कि मैं इस video को record कर रहा हूं वहीं पर मैंने माइक को plug-in कर दिया है और मैं जो अपने videos है open camera से record करता हूं और वहां पर मैंने external mic को select कर रहा है as my recording source और अभी हमारी audio directly same smartphone से record हो रही है और इस audio को मैं edit भी करने वाला हूं क्योंकि मैं जाधा तर अपने videos की सारी audio के editing करता हूं मैं raw audio कभी भी upload नहीं करता हूं और देखते हैं कि editing करने के बाद आपको किस तरह की result देखने को मिलेगी जब ये video YouTube पे upload होगी तो आपको इस part का जो audio है वो edited देखने को मिलेगा साथी इस video में जहां जहां पे voiceovers की जरूवत होगी वो voiceovers भी मैं इसी mic से करूँगा और होप करता हूं कि वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी अगर आपने इस video को यहां तक देखने के बाद भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए साथ इस video को like कर दीजिए और अपने दोश्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा मैं मिलता हूं आप सब इसे अगली वीडियो में तब तक एलिए जैहिंद बंदे मात्राइब झालिए झालिए जैहिंद आप सब्सक्राइब